स्वागत और अभिनंदन। भाइयों, एक जो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये एक चेतावनी है, आमंत्रण है उन महिलाओं के लिए और उन लड़कियों के लिए <clears throat> जो हमारे संगठन से जुड़ना चाहती हैं, जो हमारे अभियान से, kundalini tantra Foundation से जुड़ना चाहती हैं। और मैं उन पुरुषों का भी, लड़कों का भी स्वागत करता हूँ जो हमारे संगठन में काम करना चाहते हैं। लेकिन ये वीडियो स्पेशली महिलाओं को और लड़कियों के लिए, युवतियों के लिए मैं आगाह करने के लिए ये वीडियो बनाया है। कई सारी महिलाएँ और लड़कियाँ हमारे लिए व्हाट्सएप पर तंग करते हैं, बार-बार पूछते हैं कि आचार्य जी, हठयोगी जी, हम आपसे जुड़ना चाहते हैं, हम आपसे मिलना चाहते हैं। तो मैंने हालाँकि एक पहले भी वीडियो में आमंत्रण दिया था, एक सुनहरा अवसर है हमारे भारत के युवा और युवतियों के लिए kundalini tantra Foundation से जुड़ करके आप व्यक्तिगत स्तर पर, शिक्षा के स्तर पर, सामाजिक स्तर पे, चारित्रिक स्तर पे और राष्ट्रीय स्तर पे, आयुर्वेद के स्तर पर, अध्यात्म के स्तर पर, योग के स्तर पे, मनोविज्ञान के स्तर पे और पर्यावरण के स्तर पे बहुत अच्छी सेवा दे सकते हैं, सेवा कार्य कर सकते हैं, ताकि हमारे मानव जीवन के साथ-साथ हमारी पूरी पृथ्वी, हमारी पूरी जो भी भूमंडल है और जो खगोलीय जीवन है जो हमारा, उस, उन सबको हम बेहतर बना सकें। क्योंकि जब पृथ्वी सुरक्षित होगी, सुंदर होगी, स्वस्थ होगी, तभी हमारा जीवन सुंदर और स्वस्थ हो सकता है। जब पंच महाभूत हमारे दूषित हो जाएँगे, प्रदूषित हो जाएँगे, पृथ्वी को तुम दूषित कर रहे हो, मिट्टी को दूषित कर रहे हो और तुम बेहतर स्वास्थ्य की कल्पना करते हो, ये तो एक विडंबना है। क्योंकि मिट्टी के अंदर तुम इतने कीटनाशक जहरीली चीजों को डाल रहे हो लगातार, उस जहरीली चीजों से जो पैदा हो रहा है गेहूँ, चावल, ये सब चीजें रासायनिक चीजों के मिश्रण करने से जो तुम भोजन सामग्री पैदा कर रहे हो जमीन के अंदर, इससे एक तो जमीन का स्वास्थ्य, मिट्टी का स्वास्थ्य खत्म हो रहा है और साथ में हमारा भी स्वास्थ्य खत्म हो रहा है। क्योंकि कहते हैं कि जब माँ बीमार होगी तो बच्चा जो गर्भ से निकल के आएगा वो निरोगी कैसे हो सकता है? उसका तो बेसिक स्ट्रक्चर ही खराब हो गया। इसी प्रकार से जल दूषित हो रहा है, हमारे वायु दूषित हो रहा है, हमारा आकाश, ये सब दूषित हो रहे हैं। तो आप हमारे संगठन से, अभियान से जुड़ के बहुत सारे प्रकल्पों पे कार्य कर, कर सकते हैं। लॉकडाउन के बाद ये कार्य बहुत तेजी से चलाया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। अभी मैंने बहुत सारे लोगों को होल्ड पे रखा, रोक दिया है।
बहुत सारे लोग सदस्यता शुल्क के लिए पैसा भी भेजना चाहते हैं। मैं कह रहा हूँ कि अभी थोड़ा प्रतीक्षा करिए। हाँ, जो मेन बात है कि मैंने जो टाइटल बनाया कि हठयोगी का आमंत्रण है, खुला आमंत्रण है महिलाओं के लिए और लड़कियों के लिए, वो यह आमंत्रण यह है, संदेश यह है कि जो लड़कियाँ और औरतें हमसे जुड़ना चाहते हैं, हमारे संगठन से जुड़ना चाहती हैं, कि वो हमसे जुड़ना चाहती हैं या सेक्स को लेकर के जुड़ना चाहती हैं। कई सारी महिलाओं को, लड़कियों को ये भ्रांति है, ये जो हठयोगी है, ये जो आचार्य हैं, ये महिलाओं की यौन तृप्ति कराते हैं, उनकी वासना की पूर्ति कराते हैं अपने हठयोग के माध्यम से। बहुत सारी लड़कियों के, महिलाओं के इस तरीके से जो है, तो मैं खुला ये दावा करता हूँ, ये मैं संदेश दे रहा हूँ आप लोगों के लिए कि जो संभोग की तृप्ति के लिए हमसे जुड़ना चाहती हैं तो वो हमारे लिए क्षमा करें। यदि तुम अभियान में, इस कुंडली तंत्र के अभियान में अगर आप जुड़ना चाहती हैं तो आपका मोस्ट welcome है, आपका बहुत बहुत स्वागत है। कई सारे लोगों ने कई कई लाख के ऑफर भी रखे कि बाबा जो है हम आपको एक लाख रुपए दे सकते हैं, पचास हजार रुपए दे सकते हैं, आप हमारे लिए थोड़ा समय दे दीजिए, आप हमारे लिए थोड़ा समय दे दो ताकि हम अपने, उनका मतलब वही था जो मैं कहना चाह रहा हूँ। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं कोई काल बॉय नहीं हूँ, हालाँकि मेरे पास में क्षमता है, वो क्षमता मैं आप लोगों को सिखाऊँगा। अगर हमारे पास आप सीखना चाहते हैं ऐसी विद्या जिस विद्या के द्वारा तुम्हारी काम ऊर्जा बेहतर बन सके, उस पर तुम्हारा नियंत्रण प्राप्त हो सके, तो आप अपने पार्टनर के साथ आइए, आप अपने लवर के साथ आइए, आप अपने हस्बैंड और वाइफ दोनों मिलकर के आइए। कई सारे पुरुषों को भी ये भ्रम है, भ्रांति है कि हम उनके लिए लेडीज पार्टनर उनको उपलब्ध कराते हैं। यह योग साधना है, ये तंत्र साधना है, ये कोई वेश्यावृत्ति का कार्यक्रम नहीं है। हाँ, एक चीज और, कुछ लोग कहते हैं कि गुरुदेव क्या आप सेक्स करते हैं या नहीं, सेक्स किया है कि नहीं। ये बेकार की बात है, जिसको इस बारे में गहरा अनुभव नहीं होगा वो निश्चित रूप से इस पे कभी बात नहीं इतने दावे के साथ में कह सकता है। तो मैं स्वागत करता हूं उन स्त्री और पुरुषों का जो योग सीखना चाहते हैं, लेकिन कोई अगर पार्टिकुलरली मेरे से संभोग करके जो महिला और लड़की जो चाहते हैं कि बाबा जी से हम ये सब सीखें और करें, योगी जी से ये करें, और उसके बाद में फिर हम अपनी दुनियादारी में चले जाएँ, तो क्षमा करें वो देवी और देवा कि इस तरह की कोई वस्तु स्थिति नहीं पैदा हो सकती है। हाँ, यदि कोई जीवन में जुड़ेगा तो वो प्रमाणिक रिश्ते के साथ में जुड़ेगा मेरे साथ में। ऐसा नहीं जो बहुत सारे मुल्ला मौलवी, जो बहुत सारे गुरु लोग अपनी चेलियों के साथ, अपने चेलों के साथ, चेलियों को अपने बुला लेते हैं दस दस दिन के लिए, चार चार दिन को। हमारे बदायूं के पास, उत्तर प्रदेश में बदायूं के पास में कछला एक गंगा नदी या कछला घाट है, वहाँ पर बहुत सारे रणवे बाबा रह रहे हैं। वहाँ बहुत सारी, कई सारी मैंने आश्रमों में देखी, पूर्णमासी को, अमावस्या को कई विधवाएं पहुँच जाती हैं, कई तलाक सुधाएं पहुँच जाती हैं और बाबा के लिए दान दक्षिणा भी देती हैं और दो दो चार चार दिन रात में स्टे करती हैं वहाँ पर गंगा के किनारे। और तुम लोग कहते हो कि तुम राम रहीम आसाराम बापू मत बन जाना। देखो मेरे भाइयों, चेला और चेलियों, घबराओ मत, शंका मत करो, मैं जो करूँगा खुलेआम करूँगा। मेरे साथ में यौन संबंध उसी महिला के लड़की के हो सकते हैं जो या तो मेरी प्रेमिका होगी या मेरी पत्नी का दर्जा जिसे प्राप्त होगा। तो मेरा उन देवी और देवताओं से निवेदन है, पुरुष इस बात से प्रेरित होकर के मुझसे संपर्क ना करें कि मैं कि मैं महिलाएँ उपलब्ध कराता हूँ, और वो महिलाएँ लड़कियाँ ये सोच के हमसे संपर्क ना करें कि गुरुजी से हम सेक्स का मज़ा लेंगे और चार दिन रहेंगे फिर भाग जाएँगे, फिर दुनियादारी करेंगे। तो क्या मैं कॉल बॉय हूँ? विचार करिएगा इस बात को, और भाइयों इस वीडियो को आगे जरूर बढ़ाइएगा। मैं अपने शुभचिंतकों फॉलोअर्स से कहना चाहता हूँ, बिल्कुल मत घबराओ। तुम्हारे गुरु के साथ जिसके भी यौन संबंध होंगे, माने इस व्यक्ति के साथ, वो प्रमाणिक संबंध होगा। फिर मिलूंगा नई जानकारी के साथ। ओम शांति।